टेलीगराम के एवरेज सीरीज का यह तीसरा कोष्चन है यह क्या बोलता है कि एवरेज ओफ 40 नंबर जो 36 है इसमें से पहले 25 का एवरेज कितना है 31 और लास्ट सूलो का एवरेज कितना है 43 तो हमें बताना है 25 वा नंबर क्या होगा यहां हम लिख लेते हैं नंबर और यह हो देखते हैं यह बोलता है कि जो 40 नंबर है न उसका एवरेज 36 है बहुत सही पहले 25 फर्स्ट जो 25 है इसके करान एवरेज कितना है बोलेंगे 31 और जो लास्ट का 16 है उसके करान एवरेज कितना है अब बोलेंगे 43 तो एक बात बताईए 25 और 16 मिलके कितना हो गया 41 मेंबर हो लेकिन क्या गुरूप में अपने पास 41 मेंबर है बोलेंगे नहीं गुरूप में तो 40 ही है एक एक एक्स्ट्रा क्यूं आया तो एक एक्स्ट्रा इसलिए आया है क्योंकि जब आप इन दोनों को ऐड़ करेंगे तो 1,2,3,2,2 करके 40 मेंबर तो आएगा 40 का 40 आएगा प्लस म एक एक्स्ट्रा मेंबर आयेगा जो होगा आपका क्या 25 थे जैसलिए तो जिस मेंबर का एंट्री हुआ है इसके कारण हमें देखना marriage होता है तो जो 25th number जिसको आप include किये हैं इसका value average से ज्यादा होगा जैसा कि हमने lecture में बताया है अगर 25th number को include करने के कारण पूर नया group का average decrease हो गया इसका मतलब जो नया member आया है इसका value जो है वो average से क्या होगा उमीद है ये चीजे आप relate कर पा रहा होगे जो हमने lecture दिया था उसका आया देखते हैं सिनारियो क्या है तो net deviation देख लेते हैं net deviation क्या है ग्रूप का deviation से ही तो idea लगे या कि नया member जो आया है उसने क्या कांड किया है अगर हम first 25 का देखे तो हर एक member जो है वो कितना कम लेका है पांच कम लेका है मतलब हर एक इंसान के कारण group को 5 का loss हुआ है तो 25 इंसान के कारण 25 गुने-5 का loss हो गया फिर अगर 16 group वाला देखे तो हर एक जो है member वो ग्रूप में 7 add करके जा रहा है total member कितने है 16 तो group में 16 into 7 add हो गया यहां से क्या लिखेंगे यह तो 125 का minus है और 112 का plus है इसका मतलब minus का हो गया है 13 एक बात बताईए यह minus का 13 हुआ क्या मतलब यह है कि group को loss हुआ है ग्रूप को loss हुआ है एक नए member को include करने के कारण इसका मतलब नए member जो आया है वह average से कम value लेके आया है तभी तो loss हुआ है तो जो नए member है यही 25th number था ना तो 25th number कितना होगा actual में कुछ कांड ना होता तो इसका value 36 होता है लेकिन अपने कारण group को 13 units का loss करा दिया तो 13 जो है यह कम लेके आया होगा क्योंकि यही एक extra entry है जो भी loss या gain होता इसी के कारण होता तो answer कितना गया है 23 तो जो 25th number है उसका value कितना हो गया है 23 जो कि है option number 1 तो उमीध है यहां पर आपको यह doubt नहीं होता होगा किस case में add करना है किस case में plus करना है आप lecture देखे उसमें हमने बताया है अगर आप group में include किया हमने और include करने के कारण average increase हुआ है तो जो value है उसका number जो है या उसका value जो आपने include किया उसका value average से ज्यादा होगा average से ज्यादा लेके आएगा तभी तो group को फायदा होगा include करने के कारण अगर average decrease हो गया तो जो भी आपने include किया उसका value average से कम होना चाहिए क्योंकि average से कम होगा तभी तो group को loss होगा आप पूरा loss and gain के term में देखिए तभी समस्या नहीं आएगी ऐसे ही अगर आपने exclude किया है exclude के case में क्या होगा अगर average increase किया इसका मतलब किया है जो जाने वाला था वह average से कम लेके जाएगा तभी ग्रूप में extra बचेगा अगर exclude करने से average decrease हो गया इसका मतलब जाने वाला जो है वो average से ज्यादा लेके जाएगा तभी तो group का loss होगा तो अगर मालने जिए कि exclusion के कारण group को loss हुआ या फिर average कम गया इसका मतलब क्या है जाने वाला जो है वो average से ज्यादा लेके जाएगा average से ज़्यादा लेकर जाएगा तभी न गुरूप को loss होगा तो पूरा loss और gain के term में देखें कभी कोई समस्या नहीं आएगी तो अगर यह वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रू से सब्सक्राइब करें क्योंकि यहाँ पे सारे बेश्ट प्यू आक्यू का सलूसन मिलेगा आपको दीटेल में और अगर हम यहाँ पे कोई कॉई कॉंसप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से लेके जाएंगे टॉप तार तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉलूसन के साथ और एक नए कॉंसप्ट के साथ